नमस्कार साथियूं मेरा नाम है आरके सिंग संस्किति आईएस के सरकारी योजना आयोम कारकरम सीरीज में आप सभी का स्वागत है इस सीरीज के अंतरगत आज हम जिस टॉपिक की चर्चा करने वाले हैं वो एक एप है एप क्या है रंगीन मशली मोबाइल एप इसी की चर्च में है और साथ ही इसकी कौन सी बिसेस्ता है जो आपके एक्जाम के दिष्टिकों से महतपूर है चलिए देख लेते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये जो मोबाइल एप है ये क्यों चर्चा में है इसके लिए आपको जाना होगा कहां पर तो आपको जाना होगा पी आ हुआ है इसके बारे में देखें तो केंद्री जो मत्सपालन पसुपालन और डेरी मंत्री है स्री राजी रंजन सिंग उर्फ ललन सिंग इन्होंने क्या है कि केंद्री मीठे पानी के जल या जल किसी जो संस्थान है, इसके भुनेस्वर में ये आउस्थित है और वहीं पर रंगीन मचली जो एप है, इसे यहाँ पर इन्हों ने लांच किया है, और इसी कारण से खास तोर पे ये चर्चा में है, इस कारण क्या में देखें तो मस्पालान, पसुपालान, डेरी, जो कह सकत हैं मंत्री हैं वो भी यहां पर उपस्थित थे इसके अलावा कहें तो प्रधान मंत्री मस्चित जो संपदा योजना है PMMSY उसके सहयोग से खास तोर पे ICARCIFA के द्वारा बिक्सित यह है जो मोबाइल एप है खास तोर पे जो सजावटी मस्चित रहे उसकी बढ़ती जो जरूरते हैं उनको पूरा करने के लिए खास तोर पे इस एप को बनाया गया है जो खास तोर पे क्या होगा कि जो मचलियों के जो सौकीन है जो जो सौप वाले जो मालिक हैं और मचली पालकों के लिए खास तोर पे यह जो एप है यह महत्पूर ज्यान संसाधन प्रदान करेगा तो चलिए थोड़ा सा इस एप के बारे में देखते हैं रंगीन मचली एप है गया तो इसे सजावटी मत से पालन छेतर की बढ़ती जरू जो दुकान मालिक है और फिर मचली जो किसान है उनके लिए खास तोर पे यह ज्यान संसाधन का एक स्रोथ होगा इसके कारण से खास तोर पे यह चर्चा में है यहीं नहीं रंगीन मचली जो मोबाइल एप है इसका जो विकास किया गया है किसके सहयोग से किया गया है तो इ तीसरा जो सहयोगी है वो है प्रधान मंत्री मस्स संपदा योजना इन तीनों के सहयोग से खास तर पर इस रंगीन मचली मोबाईल एप को विख्सित किया गया है तो देखें ये आपके परिच्छा में पूछा जा सकता है कि perfect रंगीन मचली मोबाइल एप है इसके विकास में किन-किन का सहयोग है तो यह हमने देख लिया थोड़ा सा इस रंगीन मचली एप की बिसेस्ताओं के बारे में भी देख लेते हैं कि आखिर कौन सी इसकी मुख्य बिसेस्ता है यह जो एप है यह आठ भारती भासाओं में लोक मचलियों के सौकीन है उनके लिए देख भाल से संबंधित मचलियों के प्रजनन से संबंधित इनकी रख रखाव से संबंधित क्या प्रक्रिया होनी चाहिए क्या प्रथा होने चाहिए क्या तरीका होना चाहिए उस पर व्यापक विबरन प्रदान करेगा इस कारण से खास मालिकों के द्वारा जो अध्यतन की गई गत्सील निर्देशी का है उसके माध्यम से पास की जो भी इक्वेरियम दुकान होगी उसका पता लगाने में खास तोर पे ये कह सकते हैं कि इन्फार्मेशन देगा यही नहीं अस्थानी जो बेवसा हैं उसे बढ़ावा देने में भी मदद करेगा इसके अलावा जो सजावटी मचली है और जो इक्वेरियम से संबंदित जो उत्पाद हैं उसके लिए जो बिस्वसनी सोर्स हो सकते हैं जो स्रोत हो सकते हैं उससे उप्योकरताओं को जोडने की क्या करेगा यह परमीशन भी प्रदान करेगा अनुमती प् एप में सजावटी मचली उद्योग में नए लोगों और पेशेवरों दोनों के लिए सैचडिक जो माडूल है उसे भी इसमें जोड़ा गया है इस कारण से महतपूर है अब बात कर लेते हैं चुकि यह जो पूरा एप है यह विक्सित किया गया है मूल रूप से तीन घट अनुसंधान एवं सिक्षा विभाग क्रिसी एवं किसान कल्यान मंत्राले के तत्वाधान में पूरे देश में क्रिसी में अनुसंधान और सिक्षा के समन्वे मार्दर्शन और प्रवंधन के लिए क्या है यह सर्वोच निकाय है यही नहीं राल कमिशन की क्रिसी पर रिप उनसी लाप एग्रिकल्चरल रिसर्च था जिसे बाद में बदल कर भारती क्रिसी अनुसंधान परिसत कर दिया गया इसका जो हेट पार्टर है वो देश की राजधानी नई दिल्ली में है तो यह हमने देख लिया दूसरा जो सही होगी है वो है आई सी ए आर यानि क्या है कें केंद्री मीठा जल जल क्रिसी संस्थान तो इसके बारे में देख लें तो यह क्या है कि यह जो संस्थान है यह केंद्री मीठा जल जल क्रिसी जो संस्थान है यह भारती क्रिसी अनुसंधान परिसत नई दिल्ली के प्रसासनिक नियंत्रण के तहत क्या है कि मुलूप से भा अत्मान में ये संस्थान है इसकी जो सुरुवात है ये केंद्री अंतरदेशी मत्स अनुसंधान संस्थान बैरकपूर पस्चिम बंगाल के तालाब समवर्धन प्रभाग में हुई थी और इसकी जो अस्थापना है बर्स 1919 में कतक उडिसा में हुई थी तो इसके बारे में हमने देख लिया तीसरा जो है वो है प्रधान मंत्री मत्स संपदा योजना इसका भी सयोंग इस कहसा के है रंगीन मचली एप बनाने में किया गया है तो थोड़ा सा इसके इस योजना के बारे में भी सींस्पदrant मंत्री मस्ष संपदा जो योजना है पी एम एम एस वाई जिसको हम बोलते हैं यह मस्षित पर आधारित एक विकास योजना है जिसे आत्म निर्भर भारत पैकेज के तहट बित बर्स दो हजार चौवीस पचीस तक सभी राजियों में कार्यानुवीत किया जाना है यह करने के लिए बनाया गया है टेकनोलजी जो इंफ्यूजन है वो भी इसमें सामिल किया गया है और इंफ्रा इस्ट्रक्चर एंड पोस्ट हार्वेस्ट प्रवंधन को भी इस योजना में सामिल किया गया है यही नहीं किसान क्रेडिट कार्ड और नाबाड की मदद से किसानों को बैंक रिड मचली पालन के लिए ट्रेनिंग और सबसीडी इस योजना के तहत प्रदान की जाती है केसी सी काड रखने वाले किसानों को बीना गारंटी के दो लाख रुपे तक का कर्ज लेने की सुविधा भी प्रदान की जाती है जिस पर सिर्फ साथ फिसदी की दर से इंट्रेस लगता है और बैंक रिड को यदि समय से पहले भुकतान कर दिया जाता है तो ब्याज पर तीन प्रश्यत की अतिरिक्त छूट भी दी जाती है मोधी सरकार की इस योजना पर 20,050 करोन रुपे का निवेस किया जाएगा और इस योजना के अंतरगत जो 20,050 करोन रुपे का निवेस मस्चेतर में होने वाला अभी तक का सबसे बड़ा निवेस है और इस कारण से भी ये चर्चा का विसे बना हुआ है तो इस तरह से हमने देख लिया कि आखिर रंगीन जो मचली एप है वो है क्या क्यों चर्चा में है इस मचली एप विसेस्ता क्या है और इसके अलावा इसको विक्सित करने में किनका सहयोग है इनके जो सहयोगी घटक है उनके बारे में भी हमने देख लिया तो आज के एपिसोड में इतना ही नए एपिसोड में एक नए कारिक्रम के साथ फिर मिलेंगे तो आप हमारे साथ बने रहें इसके लिए धन्यवाद